Hello dear students, Veer Bahadur Singh Purvanchal university Jaunpur से बड़ी अपडेट आ रही है, जहां स्टूडेंट्स आज हम लोग बात करेंगे कि ऐसे स्टूडेंट्स जो टीडीपीजी कॉलेज में BA, BSc, BCom, MA, MSc, MCom में एडमिशन लेना चाहते हैं बट सीट की वजह से वहां पे एडमिशन नहीं ले पा रहे थे। तो अब हम लोग बात करेंगे कि ऐसे स्टूडेंट्स जो बीए, बीएससी, बीकॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए बड़ी अपडेट आ रही है, जहाँ पे हम बात करेंगे TD कॉलेज में जल्द ही तीस परसेंट सीट बढ़ने वाली है। अगर हम बात करें कि यह न्यूज़ सिर्फ टीडीपीजी कॉलेज के नहीं, आप कंप्लीट वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से सभी एफिलिएटेड कॉलेजेस के लिए है, जहां पे अब पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के द्वारा जल्द ही तीस परसेंट सीट की बढ़ोतरी की जाएगी। तो आइए बच्चों, आज हम डिटेल में बात करेंगे, तो वीडियो को आप जोरदार तरीके से लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे। जो भी स्टूडेंट्स फर्स्ट टाइम हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जहां पे आपको यूनिवर्सिटी से संबंधित सभी प्रकार के अपडेट्स व इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे। आइए स्टूडेंट्स बात करते हैं क्या बड़ी अपडेट आपको आ रही है। जैसा हमने आपको स्टार्टिंग बताया कि वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी के द्वारा तीस परसेंट सीटों को बढ़ाने का बातें चल रही है कि जल्द ही सभी कॉलेज में, अगर हम बात करें टीडीपी कॉलेज ही नहीं, आप कह सकते हैं कि आपकी पूरे यूनिवर्सिटी की जितनी भी एफिलिएटेड कॉलेज है सभी कॉलेजेस में लगभग तीस परसेंट सीट्स बढ़ेंगी। अब स्पेशली हमने यहाँ पे टीडीपीजी कॉलेज का नाम इसलिए लिए क्योंकि आप सब एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है और एंट्रेंस एग्जाम हो जाने के बाद ऐसे काफ़ी ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट्स हैं जो बीए में, बीएससी में, बीकॉम में एडमिशन लेना चाहते हैं, बट सीट हो जाने की वजह से वहाँ पे एडमिशन नहीं ले पाते। सीट कम होने के क्या सीट कर सकते हैं आप, लिमिट हो, लिमिटेड हो जाने की वजह से, क्योंकि आपको मालूम है कि बीए में अगर हम ओवरऑल सीट की बात करें तो सोलह सौ नौ सीट है टीडीपीजी कॉलेज में, बीकॉम में लगभग तीन सौ सीटें हैं और बीएससी में अगर हम बात करें बीएससी बायो, बीएससी मैथ लेके लगभग बारह सौ सीटें हैं। उसी प्रकार आप सब देख सकते हैं सीट लिमिट्स होती हैं, जिसकी वजह से कॉलेज इससे ज़्यादा एडमिशन नहीं ले सकता। अब यहाँ पे यूनिवर्सिटी के द्वारा जल्द ही यह नोटिस आने वाला है कि जहाँ पे सभी कॉलेजों में लगभग तीस परसेंट, तीस से तैंतीस परसेंट के आसपास सीटें बढ़ जाएंगी। तो आप समझ सकते हैं अगर तीस परसेंट सीटें बढ़ी तो कितना ज़्यादा संख्या में सीट बढ़ने वाली हैं। अगर हम बात करें अगर सोलह सौ स्टूडेंट्स आपके बीए में हैं तो सोलह सौ का आप तीस परसेंट निकालेंगे तो आप समझ सकते हैं लगभग साढ़े चार सौ सीटें आपकी बीए में बढ़ने वाली हैं। बीकॉम की बात करें तो बीकॉम में आपको जैसा हमने बताया तीन सौ सीटें हैं, उसका तीस परसेंट अगर आप निकालेंगे तो लगभग सौ सीटें आपकी बीकॉम में बढ़ने वाली हैं। तो जहाँ पे आपको मालूम होना चाहिए कि आपका जनरल, ओबीसी, एससी सभी कैटेगरीज के स्टूडेंट्स का एडमिशन होने, होने वाला है। तो बहुत से ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट्स काफ़ी वेट कर रहे हैं, आज भी बच्चों का वेट हो रहा है कि जल्द कब TD कॉलेज में सीट्स बढ़ेंगी और हम लोग का एडमिशन होगा। बट हम यहाँ पे आप लोग को एक चीज़ और बताएं, जब तक यूनिवर्सिटी की तरफ से कंफर्म लेटर नहीं आ जाता यूनिवर्सिटी कॉलेजों के पास, तब तक कॉलेज में एडमिशन नहीं होगा। जहाँ तक अभी इन्फॉर्मेशन नहीं मिला है कि यह लेटर जल्द ही कॉलेज में आने वाले एक से दो दिनों में आ जाएगा, सभी कॉलेजेस को नोटिस आ जाएगी जहां पे आप तैंतीस परसेंट सीट बढ़ा के आप एडमिशन ले सकते हैं। तो अगर ऐसा आ जाएगा तो आपको मालूम है कि आपका एडमिशन और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सभी कॉलेजेस में हो सकता है जहाँ पे सभी स्टूडेंट्स एडमिशन लेना चाहते हैं।
अगर यहाँ पे हम बात करें एमएससी के लिए, सबसे ज़्यादा फाइटिंग यहाँ पे एमएससी के लिए होता है। जैसा आपको मालूम है कि एमएससी में अगर हम बात करें टीडीपीजी कॉलेज में जूलॉजी और बॉटनी में, तो वहाँ पे बीस बीस सीटें हैं। फिजिक्स में बात करें तो फिजिक्स में पच्चीस सीटें हैं। chemistry में बात करें chemistry में पैंतालीस सीटें हैं। और अगर यहाँ पे हम बात करें मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा अस्सी सीटें हैं। तो अब ये समझ सकते हैं कितनी ज़्यादा सीट लिमिट्स हैं। सीट लिमिट ज़्यादा हो जाने की वजह से यहाँ पे एडमिशन बहुत ही लिमिटेड होता है। आप समझ सकते हैं जीरो जूलॉजी और बॉटनी में सिर्फ बीस बीस एडमिशन होते हैं। तो इसलिए बहुत ज़्यादा संख्या में ये स्टूडेंट्स होते हैं जो सीट्स बढ़ने का वेट करते हैं। और आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि M I M S C जो आपके होते हैं पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स सभी कॉलेज में अवेलेबल नहीं होते, तो इसलिए maximum students T D P G college पर डिपेंड रहते हैं, जहाँ पे सीट को बढ़ने के लिए वेट करते हैं। और एक चीज़ यहाँ पे हम बहुत बता दें आप सबको, क्योंकि आप सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आप लोग को यह मालूम होना चाहिए कि जो आपका यूजी और पीजी का सिस्टम वो सेमेस्टर सिस्टम हो चुका है। कौन सा सिस्टम हो चुका है? सेमेस्टर सिस्टम हो चुका है। सेमेस्टर सिस्टम में आ जाने की वजह से जहाँ पे न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू कर दिया गया और न्यू एजुकेशन पॉलिसी लागू हो जाने की वजह से जो प्राइवेट एडमिशन होते थे वो बंद कर दिए गए हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, बहुत से ऐसे स्टूडेंट्स होंगे कि जो प्राइवेट एडमिशन लेके अपने एजुकेशन को आगे बढ़ाते थे, बट अब उन सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी झटका लगा है, क्योंकि आपका अब जो प्राइवेट एडमिशन जो भी स्टूडेंट्स लेना चाहते हैं उन सभी स्टूडेंट्स का प्राइवेट एडमिशन नहीं होगा। जिन बच्चों का प्राइवेट एडमिशन हो चुका है उन्हीं स्टूडेंट्स का कंटिन्यू इस ईयर भी एग्जाम और पेपर उन लोग का होगा। बट न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग आप कह सकते हैं प्राइवेट कोर्सेज में आपका एडमिशन नहीं हो सकता। तो इसलिए सभी स्टूडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में अगर जो भी स्टूडेंट्स एडमिशन लेना चाहते हैं वो एडमिशन ले लें। इस भ्रम में न रहें कि आने वाले समय में हम लोग एग्जाम का रजिस्ट्रेशन करा लेंगे, हम अपना प्राइवेट फॉर्म भर देंगे और वहाँ से हम अपना डिग्री ले लेंगे। तो आप लोग को प्राइवेट क्लास करने का या कह सकते हैं प्राइवेट एडमिशन का किसी प्रकार का कोई मौका न्यू एजुकेशन।